हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर Manish Sir अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों, आज हम लोग सीखते हैं प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान क्या होता है। प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान, माध्य मान को औसत मान भी कहा जाता है। औसत मान इंग्लिश में इसे मीन वैल्यू कहते हैं। तो प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान या औसत मान, मीन वैल्यू क्या होता है, ध्यान से आप समझिएगा। आप जान रहे हैं कि प्रत्यावर्ती धारा का मान और दिशा दोनों आवर्त रूप से परिवर्तित होते हैं। ठीक है, जब अगर हम ग्राफ खींचें प्लस माइनस धारा का, तो यह प्रत्यावर्ती धारा है, जिसमें आप देखें इस तरह का कर्व मिलता है और समीकरण मिलता है I बराबर I zero sine omega T, I बराबर I zero sine omega T, यह आपको समीकरण मिलता है। इसमें आप देख रहे हैं कि एक साइकिल में यहाँ से लेकर यहाँ तक एक साइकिल होती है, इसमें आधे दूर तक धारा का मान पॉजिटिव होता है और आधे दूर तक नेगेटिव होता है एक कंप्लीट साइकिल में। ठीक है, तो प्रत्यावर्ती धारा का मान और दिशा दोनों ही आवर्त रूप से परिवर्तित होते हैं। मान और दिशा दोनों ही आवर्त रूप से परिवर्तित होते हैं। ठीक है, ये जो है धारा के एक अर्ध साइकिल के दौरान एक दिशा में होते हैं, धारा के एक अर्ध साइकिल के दौरान एक दिशा में होंगे और दूसरे अर्ध साइकिल के दौरान दूसरे दिशा में होंगे। ठीक है, अगर यह प्लस दिशा में है तो दूसरे अर्ध साइकिल में माइनस दिशा में होंगे। एक पूर्ण साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का मान शून्य होता है। एक कंप्लीट साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का मान क्या होता है? शून्य होता है। ठीक है, तो हम लोग जो भी गणना करेंगे, माध्य मान या औसत मान निकालेंगे, वह एक आधे साइकिल के लिए निकालना है, क्योंकि कंप्लीट साइकिल के लिए तो शून्य हो जाएगा। तो हम जो भी गणना करेंगे वह अर्ध साइकिल के लिए करेंगे। ठीक है, तो प्रत्यावर्ती धारा का अर्ध साइकिल के लिए धारा का माध्य मान एक परिमित राशि है तथा इसी से माध्य मान को परिभाषित किया जाता है। ठीक है, तो प्रत्यावर्ती धारा का जो अर्ध साइकिल के लिए धारा का माध्य मान होता है वो परिमित होता है और इसी से हम माध्य मान को परिभाषित करेंगे। अब हम उसकी गणना करेंगे प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान कैसे निकालेंगे, ध्यान से समझिएगा।
प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान, ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान, ठीक है। सूत्र लिखते हैं I am बराबर प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान I am बराबर एक बटे टी बाई टू, एक बटे टी बाई टू इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक, जीरो से टी बाई टू तक I D T, ठीक है। प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान I am बराबर एक बटे टी बाई टू जीरो से T by two I D T, ठीक। आपको एक सूत्र बताया गया है फलन का, कोई भी फलन का समय विधि टी हो तो मध्यमान ज्ञात करने के लिए क्या सूत्र होता है, ठीक है। कोई फलन हो, कोई फलन हो, जैसे मानते हैं कोई फलन है एफ टी जो टी टाइम पर डिपेंड करती है, कोई फलन है, ठीक है। इसका जो समय विधि है, समय का जो टाइम पीरियड है वो कैपिटल टी है, ठीक है। कैपिटल टी में अगर आपको मध्यमान ज्ञात करना है, कैपिटल टी में आपको क्या ज्ञात करना है, मध्यमान ज्ञात करना है, तो इसके लिए सूत्र होता है एक बटे टी इंटीग्रेशन जीरो से T F D T, F D T, यह सूत्र होता है, ठीक है। किसी फलन एफ टी का समय अवधि टी में मध्यमान का सूत्र क्या होगा, ठीक है, एफ टी का समय अवधि टी में मध्यमान एक बटे टी जीरो से T F T D T होता है। अब यहाँ पर जो फंक्शन है वह क्या है, करंट है, धारा है, तो एफ टी की जगह आपका क्या हो जाएगा, I am, धारा का मध्यमान हो जाएगा। और टाइम, जो टाइम है वो आधे साइकिल के लिए निकालना है तो टी बाई टू हो जाएगा, और जीरो से T by two I D T, ठीक है। इस तरह से यह फार्मूला कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। एफ टी जो है किसी फलन का समय अवधि टी में मध्यमान ज्ञात करने का सूत्र होता है एफ टी बराबर एक बटा टी जीरो से T F T D T, ठीक है। और यहाँ आपका टाइम जो है वह आधा साइकिल है, टी बाई टू है, तो जहाँ टी है वहाँ पे हमें टी बाई टू लिखना होगा। तो इस तरह से हमारा जो समीकरण बनेगा वो होगा I am बराबर एक बटे टी बाई टू जीरो से T by two I D T. अब आप जानते हैं धारा का समीकरण क्या होता है, प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण क्या होता है। तो आपको पता है प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण आई बराबर I zero sine omega T होता है। आई बराबर I zero sine omega T होता है, ठीक है। तो अब जो है हम लोग यह आई ज़ीरो क्या है, तात्क्षणिक मान है। आई ज़ीरो क्या है, धारा का शिखर मान है। आई ज़ीरो धारा का जो है शिखर मान है और आई क्या है, तात्क्षणिक मान है। धारा का क्या है, तात्कालिक या तात्क्षणिक मान, इंस्टेंटेनियस वैल्यू कहते हैं आई को। और आई ज़ीरो क्या है, शिखर मान है। तो आई बराबर I zero sine omega T, यहाँ पे हमें आई की जगह लिखना है। तो हमारा समीकरण क्या होगा, ध्यान समझिएगा। I am बराबर एक बटे T by two integration zero से टी बाई टू, आई का मान I zero sine omega T D T, I zero sine omega T D T. ठीक, अब इसको सॉल्व किया जाए। टी बराबर आप आवर्त का सूत्र टी बराबर होता है two pi by omega. T का सूत्र क्या होता है, टी बराबर टू पाई बाई ओमेगा। तो टी के जगह हम टू पाई बाई ओमेगा भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो अगर टी के जगह टू पाई बाई ओमेगा लिखें तो क्या हो जाएगा, I am बराबर एक बटे टी के जगह टू पाई बाई ओमेगा, ठीक है, और बटे दो या दो है बटे दो, जीरो से टी का वैल्यू क्या है टू पाई बाई ओमेगा और इंटू टू, और यह हो गया I zero sine omega T D T, I zero sine omega T D T. अब यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यह भी टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा आपका, देखिए ध्यान से, हो जाएगा I am बराबर, I am बराबर यह ओमेगा ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा आपका ओमेगा बटे पाई, ओमेगा बटे पाई इंटीग्रेशन, यहाँ क्या है जीरो और यहाँ पे है pi by omega, pi by omega, ठीक है, I zero sine omega T D T, I zero sine omega T D T, यह हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान दें, जो आपका sine omega T D T है इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, तो एक फार्मूला होता है, देखिए ध्यान से, integration, integration sine N x D x, sine N x D x का इंटीग्रेशन क्या होगा, तो इसका इंटीग्रेशन होता है minus cos, minus cos N x बटा N, minus cos N x बटे N. Sine N x D x बराबर होता है माइनस कास एन एक्स बटे एन। यहाँ पे इसका integration I zero sine omega T D T, तो इंटीग्रेशन ध्यान समझेगा, इंटीग्रेशन किसका, sine omega T D T, क्या हो जाएगा? Minus cos minus cos N X, N की वैल्यू क्या है? ओमेगा है, और एक्स की वैल्यू क्या है? टी है। तो माइनस कास ओमेगा टी बटे एन, एन मतलब ओमेगा। तो sine omega t d t का इंटीग्रेशन क्या होगा? माइनस कास ओमेगा टी बटे omega, minus cos omega t बटे ओमेगा। तो यह हो जाएगा आपका I am बराबर ओमेगा बटे पाई इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई ओमेगा। ठीक है, आपने इंटीग्रेशन कर दिया है तो इंटीग्रेशन की वैल्यू हम लिख रहे हैं अब। हाँ, तो इंटीग्रेशन की वैल्यू आपकी क्या आई है? आई है माइनस कास ओमेगा टी बटे omega, minus cos omega t बटे ओमेगा आया है। पावर क्या होगा? जीरो से पाई बाई ओमेगा, जीरो से पाई बाई ओमेगा। ठीक है, यहाँ तक इस ओमेगा को बाहर करते हैं, माइनस को बाहर करते हैं, तो आपका क्या हो जाएगा? I am बराबर माइनस को बाहर कर लिए और ओमेगा बटे पाई, और यह ओमेगा बाहर आएगा तो इंटू ओमेगा हो जाएगा, ब्रैकेट में क्या बच जाएगा आपका? कास ओमेगा टी जीरो और पाई बाई ओमेगा। ठीक, यहाँ तक क्लियर है। अब जो है आगे सॉल्व करते हैं। हम्म, यहाँ पे जो देखो ध्यान से, I zero sine omega t, यहाँ पे जो इंटीग्रेशन हुआ है वो sine omega t d t का हुआ है। आई जीरो जो है बाहर निकल आएगा, आई जीरो क्या होगा? बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पे आई जीरो छूट रहा था, यहाँ पे आई जीरो बाहर आ जाएगा, यह आई जीरो बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पे आई जीरो शामिल कर लें, आई जीरो बाहर निकल आएगा। इंटीग्रेशन केवल किसका हुआ है? Sine omega t d t का हुआ है। यह आई जीरो क्या हुआ? आई जीरो बाहर हम निकाल लिए, आई जीरो बाहर निकाल लिए। ठीक है, तो ओमेगा आई जीरो बटे pi integration sine omega t d t का, sine omega t d t का माइनस कास ओमेगा टी बटे ओमेगा, तो माइनस कास ओमेगा टी बटे ओमेगा, जीरो से pi by pi by omega. ठीक, माइनस बाहर कर दिए और ओमेगा बाहर कर दिए। अब यहाँ से देखें ओमेगा से एक ओमेगा कैंसिल हो जाएगा, तो I am बराबर क्या हो जाएगा? माइनस आई जीरो बटे पाई, माइनस आई जीरो बटे पाई।
ठीक है, ब्रैकेट में क्या बच गया, कास ओमेगा टी। ठीक है, अब हम एक बार हायर लिमिट लिखते हैं और एक बार लोअर लिमिट लिखते हैं। ध्यान समझें, कास ओमेगा टी का higher limit pi by omega, ठीक, अब माइनस कास ओमेगा टी की वैल्यू लोअर लिमिट जीरो। ठीक, अब देखें I am बराबर माइनस आई जीरो बटे पाई, आई जीरो बटे पाई, यहाँ से ओमेगा से ओमेगा कैंसिल, क्या बचा कास पाई, अब माइनस कास ओमेगा में जीरो का गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा जीरो। I am बराबर क्या हो गया माइनस आई जीरो बटे पाई ब्रैकेट में कास पाई माइनस, यहाँ जीरो करेंगे तो कास जीरो हो जाएगा, यहाँ जीरो नहीं लिखेंगे कास जीरो, ये इसमें से ओमेगा से जीरो से गुणा होगा जीरो हो जाएगा तो कास जीरो हो जाएगा, कास जीरो। ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा कास जीरो हो जाएगा आपका। ठीक, अब यहाँ पे वैल्यू हम लिखते हैं, आप ध्यान से एक बार और समझ लें, यह इसको मिटाना है हमको। देखें प्रत्यावर्ती धारा का आप क्या निकालना है, माध्य मान। प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान आप गणना कर रहे हैं। आपको पता है कि कोई भी फंक्शन हो, टाइम का फंक्शन हो, तो उसके मध्यमान ज्ञात करने के लिए एक सूत्र होता है। कोई भी टाइम का फंक्शन हो तो उसका मध्यमान ज्ञात करने के लिए एक सूत्र होता है। सूत्र क्या है, एक बटा टी, एक बटा टी इंटीग्रेशन जीरो से T F T D T, यह सूत्र होता है। कोई भी फंक्शन है टाइम का तो उसका मध्यमान ज्ञात करने के लिए यह सूत्र है एफ टी बराबर एक बटा टी जीरो से T F T D T. अब प्रत्यावर्ती धारा का आपको मध्यमान निकालना है, तो मध्यमान जो है आपके आधे टाइम पीरियड के लिए निकलेगा, तो जो टाइम होगा वो हाफ होगा, तो आपका मध्यमान I am बराबर एक बटा टी, टी की जगह टी बाई टू हो जाएगा, और जीरो से T by two I D T. I बराबर होता है I zero sine omega T, I बराबर क्या होता है I zero sine omega T. I zero क्या होता है शिखर मान, और आई क्या है तात्कालिक मान। ठीक, तो I am बराबर एक बटे टी बाई टू, जीरो से टी बाई टू, आई का मान रख दिए I zero sine omega T D T. ठीक, अब टी बराबर होता है टू पाई बाई ओमेगा, तो टी के जगह टू पाई बाई ओमेगा लिख सकते हैं तो I am बराबर एक बटे टी के जगह पे टू पाई बाई ओमेगा और बाई टू था तो इंटू टू हो गया, टू से टू यह कैंसिल हो गए, ज़ीरो से टी बाई टू, टी का मान रख दे two pi by omega into two, two से टू कैंसिल हो गए, I zero sine omega t d t. अब यहाँ पे sine omega t d t का इंटीग्रेशन करना है, sine omega t d t का इंटीग्रेशन करना है आपको, तो I am बराबर यहाँ पे क्या हो गया पाई बाई ओमेगा, यह ओमेगा एक बटे पाई बाई ओमेगा है तो ओमेगा ऊपर चला जाएगा तो ओमेगा बाई पाई हो जाएगा, तो I am बराबर ओमेगा बाई पाई ज़ीरो से pi by omega I zero sine omega t d t. ठीक, यह आई ज़ीरो नियत है, इसको बाहर कर लिए तो बाहर हो गया ओमेगा आई ज़ीरो बटे पाई और बच गया अंदर sine omega t d t. तो इंटीग्रेशन किसका करना है, sine omega t d t का, sine omega t d t का। आपको सूत्र पता है sine n x d x, sine n x d x बराबर होता है माइनस कास एन एक्स बटा n, minus cos n x बटे एन। यहाँ पर एन की वैल्यू है ओमेगा, एन क्या है ओमेगा है और एक्स की जगह टी है, तो हो जाएगा माइनस कास ओमेगा टी बटे omega, minus cos omega t बटे omega, sine omega t d t का इंटीग्रेशन। तो यहाँ हो गया आपका माइनस कास ओमेगा टी बटे ओमेगा, और कहाँ से कहाँ तक, ज़ीरो से पाई, ठीक है, ज़ीरो से पाई बाई ओमेगा तक, यह लोअर वैल्यू है या हायर वैल्यू है, लिख दिए। माइनस और ओमेगा इन दोनों को बाहर कर लिए, माइनस बाहर हो गया, ओमेगा बाहर हो गया, बटे में है, बटे में ओमेगा बाहर आएगा, ओमेगा से ओमेगा कैंसिल हो गया, ओमेगा से ओमेगा कैंसिल हो गया, तो माइनस आई ज़ीरो बटे पाई इधर बचा, माइनस आई ज़ीरो बटे पाई बचा, और यहाँ पे अब वैल्यू रख रहे हैं, एक बार हायर लिमिट रखेंगे टी के जगह पे और एक बार लोअर लिमिट रखेंगे, तो cos omega higher limit pi by omega minus lower limit cos omega t के जगह पे ज़ीरो। ठीक, अब I am बराबर माइनस आई ज़ीरो बटे पाई और कास ओमेगा से omega cancel, cos pi minus यहाँ टी की जगह पे ज़ीरो हो गया तो ओमेगा में ज़ीरो गुणा होगा ज़ीरो हो जाएगा, तो कास ज़ीरो हो गया। अब इसके आगे बहुत ध्यान से समझिएगा, इसको अब मिटा रहे हैं। तो यहाँ पे हो गया आपका I am बराबर माइनस आई ज़ीरो बटे पाई ब्रैकेट में कास पाई, ठीक है, कास पाई मतलब कास 180 डिग्री का मान होता है माइनस वन, ठीक है, कास पाई मतलब कास 180 डिग्री का मान होता है माइनस वन और minus cos zero degree, cos zero degree का मान होता है वन, कास ज़ीरो डिग्री का मान कितना होता है वन। अब I am बराबर माइनस आई ज़ीरो बटे पाई। अब यह minus one minus one minus two हो गए और यह माइनस माइनस में अब गुणा होगा तो I am बराबर हो जाएगा, माइनस माइनस गुणा होगा तो प्लस हो जाएगा, तो टू आई ज़ीरो बटे पाई, टू आई ज़ीरो बटे पाई हो गया। तो I am बराबर टू आई ज़ीरो बटे पाई, यह आपको एक फार्मूला मिल गया। I am बराबर मध्यमान प्रत्यावर्ती धार का माध्यमान I am बराबर टू आई ज़ीरो बटे पाई। अगर मान रखें तो टू आई ज़ीरो और पाई का मान तीन दशमलव एक चार, तो दो में तीन दशमलव एक चार का भाग देंगे तो दशमलव में आएगा आंसर। तो I am बराबर आएगा आपका जीरो दशमलव छः तीन सात आई ज़ीरो, जीरो दशमलव छः तीन सात आई ज़ीरो। तो प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान क्या हुआ? I am बराबर दो आई ज़ीरो बटे पाई या I am बराबर जीरो दशमलव छः तीन सात आई ज़ीरो। ठीक, इसी प्रकार दूसरी अर्ध साइकिल के धारा का औसत मान जो होगा ठीक इसका माइनस में होगा। दूसरी अर्ध साइकिल के लिए धारा का औसत मान कितना होगा? तो वह होगा माइनस टू आई ज़ीरो बटे पाई, माइनस टू आई ज़ीरो बटे पाई होगा, या फिर माइनस जीरो दशमलव छः तीन सात आई ज़ीरो होगा दूसरी अर्ध साइकिल के लिए। अतः एक पूर्ण साइकिल के लिए क्या होगा? शून्य। एक कंप्लीट साइकिल के लिए, एक पूर्ण साइकिल के लिए, ठीक है, धारा का औसत मान शून्य होगा। ठीक है, एक धनात्मक अर्ध साइकिल के लिए धारा का एक धनात्मक अर्ध साइकिल के लिए जो मान होगा I am बराबर टू आई ज़ीरो बटे पाई या I am बराबर दशमलव छः तीन सात आई ज़ीरो। दूसरी अर्ध साइकिल के लिए तो यह माइनस में चला गया तो माइनस टू आई ज़ीरो बटे पाई या माइनस जीरो दशमलव छः तीन सात आई ज़ीरो। टोटल पूछा जाए पूर्ण साइकिल के लिए तो पूर्ण साइकिल के लिए धारा का औसत मान जीरो होता है। ठीक है, तो इस तरह से आप प्रत्यावर्ती धारा के माध्य मान को निकाल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम लोग वर्ग माध्य मूल मान निकाला जाएगा। Thank you.